दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों आज का टॉपिक है सोप स्टोन से कपड़े क्यों नहीं धोए जा सकते? जबकि वॉशिंग पाउडर में हम जब सोप स्टोन डालते हैं या टेलकम पाउडर डालते हैं तो कपड़े साफ क्यों नहीं हो सकते? दूसरा, अगर वॉशिंग पाउडर में H प्लस और ओ एच माइनस नहीं हो तो भी कपड़े क्यों नहीं साफ हो सकते? तीसरा, अगर एसिड और बेस वॉशिंग पाउडर जो हम तैयार किया है उसमें न हो तो जनाब कपड़े क्यों नहीं साफ हो सकते? एक केमिस्ट्री का सवाल है। दोस्तों हम जब कपड़े साफ करते हैं ना, एसिड और बेस के जो मॉलिक्यूल्स है जिन्होंने बॉन्ड्स बनाए हुए हैं वो टूटते हैं, फटते हैं, तो रिएक्शन पानी में शुरू होता है केमिकल की हीट की वजह से। मॉलिक्यूल्स वॉशिंग पाउडर में जो एक एक दाना है ना, वो वो जिंदा है, वो एक्टिव है, उसमें एसिड भी है, बेस भी है। ये इनके बॉन्ड्स टूटते भी हैं, फटते भी हैं। जिस ये वॉशिंग पाउडर में हमने पाउडर डाला, उसमें हाइड्रोफिलिक भी है, हाइड्रोफोबिक भी है। ये कहाँ से पैदा होता है? ये सल्फोनिक एसिड से पैदा होता है। कैसे यहाँ आ जाता है? एच प्लस ओइंस रिलीज होता है, उस वजह से आता है हाइड्रोफिलिक। सोडा एश जब हम डालते हैं तो ओ एच माइनस ओइंस आता है इधर पानी में, वॉशिंग मशीन में रिएक्ट करता है, हीट होती है, ये एच प्लस से बॉन्ड टूटते हैं, फटते हैं, झाग बनती है, कार्बन हाइड्रोक्साइड बनता है, कार्बनिक एसिड बनते हैं, रिएक्शन शुरू होता है। इस O H minus H plus की वजह से हाइड्रोफिलिक और हाइड्रोफोबिक पैदा होता है, जिस वजह से हमारे कपड़े साफ होते हैं। हाइड्रोफिलिक पानी का लवर है, पानी में ढूंढ ढूंढ के उसे रिएक्ट करेगा, उसे खेलेगा, उसके साथ जम हो जाएगा। हाइड्रोफोबिक मट्टी का लवर है, ऑयल का लवर है, जहाँ मट्टी हो गई उसमें चिपक जाएगा, उसमें जज्ब हो जाएगा, उसके साथ मिल जाएगा, उसके साथ खेलेगा, उसके पूरे बुनियादों को हिला के रख देगा। तो ये मूवमेंट कुदरत की तरफ से हमें इनाम में मिला है, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, सोडियम और जनाब आली जो कार्बन, इनके बॉन्ड्स, इसके मॉलिक्यूल्स, इनके शेल से वाबस्ता है पूरी सफाई का, पूरी कायनात का ये सिस्टम। अनस्टेबल की वजह से वो स्टेबल होने के लिए आप बॉन्ड बनाते हैं, शेल कंप्लीट करते हैं, हमारे कपड़े साफ होते हैं।
आइए, जब हम जनाब आली शैम्पू बेस जो तीन परसेंट हम डालते हैं सोडा ऐश के साथ, अगर हम सोडा ऐश न डालें, शैम्पू बेस हम डालें दस परसेंट और पाँच परसेंट या छः परसेंट हम सल्फिनिक एसिड डालें, अस्सी परसेंट हम जनाब अली पत्थर का चूरा डालें, सोप स्टोन या टेलकम पाउडर, तो कपड़े साफ होंगे? दोस्तों नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे दोस्तों? टेलकम पाउडर पत्थर का चूरा है, सोप स्टोन पत्थर का चूरा है, वो जो उसमें जितना भी शैम्पू बेस पड़ा होगा वो झाग बनाएगा। जितना भी सल्फिनिक एसिड थोड़ी मिकदार में डाला हुआ है वो कमज़ोर एच प्लस ओएन इसमें डालेगा, शेयर करेगा। जितना भी आप कम डाला है सोडा एच, तो ओ एच माइनस कम तादाद में रिएक्ट करेंगे, रिएक्ट करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा झाग बनेंगे, हाइड्रोफिलिक बनेगा, पानी का लवर बनेगा, पानी से मोहब्बत करने वाला बनेगा, झाग बनेगा। तो ये झाग तो बन गई, थोड़ा कार्बन मिला, ठीक है, तो जनाब पहले कार्बोनिक एसिड भी बन गया, कार्बन डाइऑक्साइड भी बन गया, झाग भी बन गए, हाइड्रोफिलिक भी बन गया। तो मट्टी का लवर तो अंदर है ही नहीं दोस्तों। मट्टी का लवर तब पैदा होता जब दस सात परसेंट और दस परसेंट के अंदर अंदर सल्फिनिक एसिड इसमें हो, सोडा ऐश कम अज कम कम अज कम चालीस परसेंट इसमें हो, तब O H minus strong react करेगा, H plus strong OH react करेंगे तो हाइड्रोफिलिक पानी के साथ घूमेगा, मट्टी के साथ घूमेगा और यो हाइड्रोफोबिक के मट्टी में चिपक जाएगा और तेल के दाग को चिपक जाएगा, उसको रेजा रेजा करेगा। मिसेल इस जंग में पैदा होगा, उस मट्टी को साफ शफाफ करके, कचरे को साफ शफाफ करके नीचे बैठ जाएगा, आपका कपड़ा बेहतरीन साफ हो जाएगा। ये कमाल एसिड और बेस का है, ये कमाल एच प्लस और ओ एच माइनस का है। जब ये अंदर होंगे अपनी परसेंटेज के हिसाब से तो केमिकल का रिएक्शन होता है, हीट होती है, आपके कपड़े साफ शफाफ होते हैं। सिर्फ झाग डालोगे तो हाइड्रोफिलिक पैदा होगी, अगर आप झाग भी डालोगे, सल्फिनिक एसिड भी डालोगे, बेस नहीं डालोगे तो कुछ भी नहीं होगा। बेस है soda ash, O H minus अंदर आएगा, हाइड्रोफोबिक भी पैदा होगा, मिसेल भी पैदा होगा, रिएक्शन और होगा, झाग भी होगी, एक्शन भी होगा, रिएक्शन भी होगा, आपके कपड़े साफ शफाफ हो जाएंगे।
मैं चैलेंज करता हूं दोस्तों, सोप स्टोन आप साठ परसेंट डालें, चालीस परसेंट आप शैम्पू बेस डालें ना, झाग वाला आइटम, फिर भी कपड़े आपके साफ नहीं होंगे, क्योंकि शैम्पू बेस से हाइड्रोफिलिक झाग तो बनाएगा, हाइड्रोफोबिक नहीं होगा। हाइड्रोफोबिक कार्बन के डालने से, सोडा ऐश के डालने से पैदा होता है, जो सफाई सुथराई करके कपड़े को साफ शफाफ करता है। दो ग्रुप हैं दोस्तों, एक है फोमिंग, सिर्फ फोमिंग जो दोस्त आ, स, आ, पत्थर का चूरा डाल के, सोप स्टोन डाल के और सस्ता करके बेचते हैं, उसमें सिर्फ झाग ही झाग है, सफाई का अमल कम है। दूसरा है झाग के साथ जनाब अली सोडा ऐश भी मिलाते हैं, सल्फिनिक एसिड भी ठीक ठाक मिलाते हैं, तो वो झाग भी बनती है, कपड़े भी साफ होते हैं, दाग भी पाश पाश होता जाता है, तेल का धब्बा भी मिट जाता है। उम्मीद तो ये छोटी छोटी काविशें आपको समझ में आ रही होंगी। हम सीख रहे हैं और सिखा रहे हैं कि कपड़े हमारे क्यों साफ होते हैं, किस वजह से होते हैं, केमिकल के रिएक्शन के वजह से, केमिकल की हीट की वजह से। जहाँ सोडा ऐश होगा चालीस परसेंट से ऊपर, जहाँ सल्फिनिक एसिड सात परसेंट या उससे ज़्यादा होगा, वहाँ H plus ions O H minus release होगा, रिएक्ट करेंगे तो ये पानी लवर, मट्टी का लवर आपस में टकराएंगे, अटैक करेंगे दाग धब्बे पे, कपड़ा साफ शफाफ हो जाएगा। Super Shams ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से खुदा हाफिज़।